नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को जरूर करें ये पाँच काम, जिंदगी में जो सोचोगे वही मिलेगा। दोस्तों, इस साल का पहला सूर्य ग्रहण इसी महीने 30 अप्रैल को लगने जा रहा है। इसके बारे में मैंने कल भी आपको जानकारी बताई थी कि इस बार के सूर्य ग्रहण का समय क्या रहेगा, सूतक काल वगैरह क्या रहेगा और इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव भारत में आंशिक रूप से रहेगा तो कैसे क्या रहेगा, ये जानकारी हमने आपको कल के वीडियो में बताई थी। लेकिन यहाँ हम जानेंगे कि सूर्य ग्रहण के दौरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस बार सूर्य ग्रहण शनिवार की अमावस्या को लगने जा रहा है, यानी शनिश्चरी अमावस्या के दिन रहेगा। इसीलिए सूर्य ग्रहण का महत्व तो कई गुना बढ़ जाता है और क्योंकि ये सूर्य ग्रहण आंशिक होगा तो इसीलिए इसका सूतक काल तो नहीं लगेगा, लेकिन आपको कुछ सावधानियां जरूर बरतनी चाहिए। मतलब सूर्य ग्रहण के दौरान क्या करें और क्या ना करें। दस ऐसे काम हैं जो आपको बिल्कुल भूल कर भी नहीं करने हैं, वरना फिर जिंदगी भर पछताते रहोगे और ये आपने बताया नहीं पहले आचार्य जी कहोगे। जानकारी के लिए बता दूँ कि यह सूर्यग्रहण 30 अप्रैल शनिवार की मध्यरात्रि बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होगा और जो कि सुबह चार बजकर आठ मिनट तक चलेगा। रात में लगने लगेगा ये सूर्यग्रहण। सबसे पहली बात तो ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए आपको, मतलब क्या काम है जो जरूर करने चाहिए। भोजन पानी आदि में तुलसी का पत्ता डाल दें ग्रहण शुरू होने से पहले, ताकि ग्रहण का नकारात्मक असर उन पर ना पड़े। और ग्रहण के बाद वापस आप भोजन पानी को भी सेवन करें तो उनमें तुलसी का पत्ता जरूर डालें। घर में मंदिर को ढक दें। सूर्य ग्रहण के दौरान मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं पट, और इसीलिए आप अपने घर के मंदिर के पट जो है बंद कर दें और पूजा स्थल जो है उसे ढक दें। ग्रहण के दौरान जहाँ तक हो सके सोए नहीं। अगर आप बीमार आदमी हैं, ज़रूरत है आपको सोने की तो ज़रूर सो जाएं आप, ताकि आप जग सकें तो आप जग सकें, ये ज़्यादा बेहतर होगा। ग्रहण के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा अपने भगवान आराध्य की ध्यान करें, पूजा पाठ ना करें बल्कि उनके मंत्रों को जाप करें, ध्यान करें। ग्रहण के बाद आपको स्नान करना है। खासतौर पर सफाई कर्मचारियों को दान करना बहुत अच्छा माना जाता है। अब आइए बात करते हैं कि ग्रहण के दौरान आपको क्या नहीं करना चाहिए। चूँकि दोस्तों शास्त्रीय मान्यताओं के अनुसार मुताबिक सूर्य ग्रहण के दौरान नकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाती है और इसीलिए इस समय कोई भी शुभ काम नहीं करना चाहिए। ग्रहण के दौरान सुई में धागा डालने की मनाही होती है, यानी कि कपड़े ना सिए, सुई में धागा ना डाले। सूर्य ग्रहण के दौरान ना तो भोजन पकाए और ना ही काटें, छीलने का काम ना करें। कैंची, चाकू, सुई आदि चीज़ों का इस्तेमाल भी ना करें। खासतौर पर गर्भवती महिलाएं बहनें इस दौरान बिल्कुल भी चाकू, सुई, कैंची, धारदार चीज़ों का इस्तेमाल ना करें और ना ही ये चीज़ें हाथ में लें। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके घर में पल रहे शिशु बच्चे के ज़िंदगी में नकारात्मक असर पड़ेगा और नकारात्मकता आती है। ग्रहण के दौरान कोई यात्रा शुरू करने से पहले आपको बचना चाहिए, कोई भी शुभ काम ना करें।
किसी का उद्घाटन, ओपनिंग वगैरह ना करें, कोई दुकान वगैरह, गृह प्रवेश वगैरह काम ना करें। इसके अलावा गर्भवती महिलाएँ, बहनें तो ग्रहण के दौरान सूर्य की रोशनी में भी बिल्कुल ना निकलें। जहाँ तक संभव घर के अंदर ही रहें। तो ये कुछ खास बातें इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन सूर्य ग्रहण से संबंधित उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय सूर्य।